Hello friends, this is Purnima from Subharti computer classes. आज की वीडियो में हम जानेंगे Purchase Entry with GST कि आप गुड्स को परचेज करते हैं और आप चाहते हैं कि उस पर GST ऑटो कैलकुलेट हो जाए, तो ये Tally Prime पे किस तरीके से आप करेंगे, यही हमारा आज का टॉपिक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए सबसे पहले क्या है, हम एक कंपनी क्रिएट करेंगे, हम बिल्कुल स्टार्टिंग से सीखेंगे। तो देखिए आप कीबोर्ड से एफ थ्री प्रेस करिए या फिर यहाँ पे कंपनी पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है क्रिएट कंपनी, तो आप क्रिएट कंपनी पे क्लिक कर दीजिए। तो आप यहाँ से एक नई कंपनी क्रिएट कर लेंगे। तो यहाँ पे जो भी कंपनी का नाम है वो हम दे देंगे, जैसे हमने दे दिया रमेश प्राइवेट लिमिटेड। अब देखिए मेलिंग नेम ऑटोमेटिक हमारा यही आ जाएगा। अब यहाँ पे हमें एड्रेस देना है तो हम यहाँ पे एड्रेस दे देंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें स्टेट देना है तो स्टेट हम यहाँ पे यूपी ले लेंगे, उत्तर प्रदेश। और यहाँ पे कंट्री इंडिया आ गई है। बस यहाँ पे अब हमें कुछ भी नहीं चेंज करना है, एंटर करा के एक्सेप्ट करा लेना है। यहाँ पे देखिए फाइनेंशियल ईयर बिगिनिंग फ्रॉम है, तो फर्स्ट अप्रैल दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो रहा है, तो बस एंटर करके हम इसको एक्सेप्ट करा लेंगे। तो देखिए जैसे ही हम एंटर करेंगे यहाँ पे हमारे सामने मैसेज आएगा कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली, और आपके सामने कुछ इस तरीके से डिस्प्ले आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कोई भी चेंजमेंट नहीं करना है, बस जो आपको ये enable goods and service tax है GST, आपको इसे इनेबल करना है। तो एंटर करके डायरेक्ट हम इसी पे आ जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमें GST डिटेल देनी है, तो यहाँ पे GST डिटेल दे देंगे। यहाँ पे स्टेट में यूपी ऑलरेडी ले लिया है, रजिस्ट्रेशन टाइप रेगुलर है, और यहाँ पे अब हमें देना है GST applicable from first April से है। यहाँ पे GST नंबर हमें देना है, तो यहाँ पे हम GST नंबर दे देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने GST नंबर दे दिया है और यहाँ पे मंथली ले लेंगे। बस यहाँ पे अब हमें कुछ भी नहीं चेंज करना है, एंटर करके इसे हमें यहाँ पे एक्सेप्ट करा लेना है। तो देखिए GST भी हमने यहाँ पे इनेबल कर लिया है। बस अब इस वाली स्क्रीन को एंटर करके एक्सेप्ट करा लेंगे हम। तो यहाँ पे हमारी कंपनी क्रिएट हो गई है और GST भी हमने इनेबल कर लिया है। अब गेटवे ऑफ टैली पे यहाँ पे रहेंगे और वाउचर्स पे आ जाएंगे। अब हमें परचेज़ की एंट्री करनी है, तो हम यहाँ पे वाउचर्स पे आ गए। आप कीबोर्ड से एफ नाइन प्रेस करिए या फिर यहाँ पे साइड में देखिए परचेज़ का, आप डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक करके भी Purchase Voucher को ओपन कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमें इनवॉइस नंबर देना है, तो इनवॉइस नंबर हम दे देंगे। अब यहाँ पे हमें डेट देना है, तो आप कीबोर्ड से एफ टू प्रेस करिए, यहाँ पे देखिए वाउचर की डेट आ जाएगी। आप यहाँ पे डेट मेंशन कर दीजिए। यहाँ पे हम डेट दे देंगे, हमने दिया फर्स्ट में, तो यहाँ पे देखिए हमने डेट दे देंगे। डेट चेंज नहीं हुई तो अगेन यहाँ पे हम फर्स्ट में यहाँ पे दे देंगे। यहाँ पे हमने डेट दे दी है। पार्टीज अकाउंट नेम, देखिए अभी कोई भी लेज़र हमारे पास नहीं है, तो यहाँ पे जिससे हम परचेज़ करें ऑल्ट सी प्रेस करेंगे, उसका लेज़र क्रिएट कर लेंगे, जिस भी कंपनी से जिस पर्सन से हम खरीद रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे हमने दे दिया अनुभव। अब यहाँ पे अंडर है, देखिए इनसे हम गुड्स को परचेज़ कर रहे हैं, ये हमसे पैसे लेंगे तो ये हमारे क्या है, लेनदार है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, सन्ड्री क्रेडिटर्स। तो यहाँ पे हम दे देंगे सन्ड्री क्रेडिटर्स।
और यहाँ पे देखिए कुछ नहीं चेंज करेंगे, बस एंटर करेंगे। यहाँ पे जो अनुभव है इनका एड्रेस हमें देना है, तो इनका एड्रेस हम यहाँ पे दे देंगे। हमने यहाँ पे दिया फिफ्थ क्रॉस। और यहाँ पे देखिए स्टेट में क्या हम यूपी ही रखेंगे, कंट्री हमारी इंडिया आ गई है, पिन कोड अभी हम यहाँ पे नहीं दे रहे हैं। तो देखिए रजिस्ट्रेशन टाइप यहाँ पे रेगुलर रखेंगे और यहाँ पे इनका हमें GST नंबर देना है, तो यहाँ पे हम GST नंबर यहाँ दे देंगे। हमने यहाँ GST नंबर इनका दे दिया है और एंटर करके अब हम इसको यहाँ पे एक्सेप्ट करा लेंगे। यहाँ पे रिसीट की डिटेल है, यहाँ कुछ नहीं करना है। यहाँ पे देखिए जो हमने अनुभव की डिटेल दी है वही है, अगर आप चाहें तो यहाँ पे एडिट कर सकते हैं, लेकिन हमें एडिट नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पे परचेस लेज़र पे आ गए हैं, तो अभी हमारे पास परचेस लेज़र भी नहीं बना है, तो यहाँ पे रह के ऑल्ट सी प्रेस करेंगे तो हम परचेस का लेज़र बना लेंगे। तो यहाँ पे परचेस करें तो परचेस लेज़र हमने बना लिया। परचेज अंडर हमारी जाती है परचेज अकाउंट, तो यहाँ पे परचेज अकाउंट ले लिया। यहाँ पे टाइप ऑफ लेज़र हम नॉट अप्लीकेबल करेंगे और यहाँ पे इस GST एप्लीकेबल है तो GST एप्लीकेबल किया है तो एप्लीकेबल रखेंगे। सेट और अल्टर GST डिटेल यहाँ पे नो रखेंगे। टाइप ऑफ सप्लाई, क्या सप्लाई हो रहा है तो यहाँ पे गुड्स सप्लाई हो रहा है तो यहाँ पे गुड्स ले लेंगे। अब इसे एंटर करके हम यहाँ पे एक्सेप्ट करा लेंगे। तो देखिए इतना हमारा हो गया है। अब जो भी गुड्स हम परचेस कर रहे हैं वो आइटम हमें यहाँ देना है, लेकिन अभी हमारे पास कोई भी हमने आइटम नहीं रेडी किया है, तो यहाँ पे हमें आइटम की ज़रूरत है, तो यहीं पे ऑल्ट सी प्रेस करेंगे तो यहाँ पे स्टॉक आइटम क्रिएट कर लेंगे। तो देखिए अगर आपको लेज़र पे रहते हैं वहाँ पे ऑल्ट सी करते हैं तो आपका लेज़र बन जाता है। जब आप स्टॉक आइटम पे आते हैं वहाँ पे ऑल्ट सी प्रेस करते हैं तो डायरेक्ट आप देखिए यहाँ पे स्टॉक आइटम पे आ जाएंगे। तो कुछ भी आपको नया क्रिएट करना हो तो आप ऑल्ट सी करिए तो आपका वहीं पे क्रिएशन हो जाएगा। तो यहाँ पे हम स्टॉक आइटम बना लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम फ़ोन ले रहे हैं तो यहाँ पे रेडमी नोट नाइन हम दे देंगे। एंटर किया, अंडर में इसको हम प्राइमरी ही रखते हैं। यूनिट्स किस में मेजरमेंट होगा तो यहाँ पे ऑल्ट सी करेंगे तो देखिए मेजरमेंट की यूनिट भी हम यहाँ पे डायरेक्टली बता देंगे। तो किस में मेजरमेंट होगा, पीसेस में होगा, तो हमने पीसीएस लिख दिया। अब यहाँ पे देखिए जब भी आप GST इनेबल करते हैं तो आपको ये नया ऑप्शन देखने को मिलता है यूनिट क्वांटिटी कोड, कि कुछ लोग इस तरीके से शॉर्ट में पीसेस लिखते हैं और कहीं पे क्या पीसेस लिख के आता है। तो देखिए यहाँ पे है, डायरेक्ट आप इस पर क्लिक करिए और इसे यहाँ पे ले लेंगे, एंटर करके एक्सेप्ट करा लेंगे। अब देखिए यहाँ पे आप डायरेक्ट आइटम पे GST के रेट फिक्स कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे GST इनेबल कर दीजिए, इसे बार-बार आपको कहीं पे मेंशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब देखिए GST एप्लीकेबल है तो यहाँ पे एप्लीकेबल कर देंगे और सेट अल्टर GST डिटेल इसे हम यहाँ पे कर देंगे येस, क्योंकि आप आइटम पे ही रेट फिक्स कर रहे हैं। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन आपको देना है तो दे दीजिए, ये मोबाइल है तो मोबाइल दे दिया। देखिए यहाँ पे एचएसएन कोड देना है, जितने भी गुड्स होते हैं जिन पे GST चार्ज होता है उनका सबका कोड होता है, तो वो कोड आपको यहाँ पे मेंशन करना है। फिलहाल हमें नहीं पता है तो यहाँ पे हमने एक ऐसे ही डिजिट दे दी है।
अब यहाँ पे क्या है, इसे नो रहने देंगे। टैक्स डिटेल यहाँ पे जो है इसे क्या कर देंगे, ऑन वैल्यू रखेंगे। टैक्सेबिलिटी, तो ये टैक्सेबल है तो इसे हम यहाँ पे टैक्सेबल ले लेंगे। अब यहाँ पे टैक्स टाइप, तो देखिए जितना भी परसेंट टैक्स चार्ज हो रहा है वो आप यहाँ पे दे दीजिए। जैसे हमने 18% दिया तो ये सेंट्रल टैक्स में 9 चला जाएगा और स्टेट टैक्स में 9 चला जाएगा। टोटल कितना चार्ज होगा, 18। तो देखिए जब आउट ऑफ स्टेट हमारा IGST चार्ज होगा तो 18 डायरेक्टली चार्ज होगा, लेकिन जब विद इन स्टेट हमारा चार्ज होगा मीन CGST और SGST जब चार्ज होगा तो 9 9 में डिवाइड हो जाएगा। तो इस तरीके से ये हमारा टैक्स हो जाएगा। और यहाँ पे टाइप ऑफ सप्लाई में क्या है, इसे गुड्स रखेंगे, एंटर कर लेंगे और इसको यहाँ पे हम कर लेंगे एक्सेप्ट। तो देखिए हमारा आइटम भी बन गया। आइटम पे हमने बता दिया है कि इस पे कितना टैक्स चार्ज होना है। अब यहाँ पे डायरेक्ट हम क्वांटिटी दे देंगे, जैसे हमने दो परचेज़ किया, एक के रेट हमने यहाँ पे दे दिया ट्वेंटी थाउजेंड है और एंटर करेंगे तो फोर्टी थाउजेंड आ गया। अब हमें क्या अगर कोई और गुड्स लेना है तो हम यहाँ पे डायरेक्ट बना सकते हैं ऑल्ट सी करके, लेकिन हमें बस एक ही आइटम रखना है तो एक आइटम रखेंगे। और यहाँ पे क्या ऑल्ट सी करेंगे। अब देखिए CGST और SGST का भी लेज़र हमें क्रिएट करना है तो यहाँ पे CGST दे देंगे, एंटर करेंगे और यहाँ पे अंडर में किसके चला जाएगा, ये हमारा अंडर आएगा ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस के। और यहाँ पे ये देखिए क्या है, टाइप ऑफ ड्यूटी किस तरीके की है, तो GST है। और यहाँ पे CGST हमारा क्या होता है, सेंट्रल टैक्स, तो यहाँ पे ले लेंगे सेंट्रल टैक्स। एंटर करेंगे, इसको हम यहाँ पे एक्सेप्ट करा लेंगे। तो देखिए जैसे ही CGST लिया इसने ऑटोमेटिक इसको कैलकुलेट कर लिया 3600। एंटर करेंगे। अब क्या है, हमें SGST भी इस पे लगाना है क्योंकि विद इन स्टेट परचेज कर रहे हैं कि यूपी में ही रहते हैं और यूपी में ही परचेस कर रहे हैं, तो इस पर दो टैक्स लगेंगे, CGST SGST। तो SGST के लिए यहाँ पे और सी से हम एक लेज़र बना लेंगे, SGST हमने यहाँ पे दे दिया, एंटर किया, ये भी अंडर ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस चला जाएगा। और यहाँ पे GST ले लेंगे हम और SGST हमारा क्या होता है, स्टेट टैक्स, तो यहाँ पे स्टेट टैक्स हमने ले लिया, एंटर कर लेंगे, इसको एक्सेप्ट करा लेंगे। तो देखिए CGST में हमारे 3600 आ गए और SGST में भी 3600 आ गए। एंटर कर लेंगे इसको हम यहाँ पे देखिए हमारा टोटल बिल कितने का बनना है, 47,200 का। एंटर करके इसको हम यहाँ पे एक्सेप्ट करा लेंगे। अब आपको वापस वही बिल देखना है तो आप पेज अप करिए, जो बिल आप अपने क्लाइंट से लेते हैं या फिर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए बिल पे रहते हुए ऑल्ट पी प्रेस करिए और यहाँ पे आपको प्रीव्यू चाहिए तो एंटर कर दीजिए और यहाँ पे प्रीव्यू के लिए आप कीबोर्ड से आई प्रेस करिए तो आपके सामने बिल आ गया। जूम पे यहाँ पे देखिए क्लिक करिए तो आपको कुछ इस तरीके से आपका बिल दिखेगा। इनवाइस नंबर आ गया, डेट देखिए जो हमने फर्स्ट मई की दी थी वो डेट आ गई है, सप्लायर इनवाइस आ गया है। और यहाँ पे देखिए रमेश प्राइवेट लिमिटेड है, इनका पूरा एड्रेस आ गया, GST नंबर आ गया है। कंसाइनी मीन्स ये देखिए रमेश जो है परचेज कर रहे हैं, सप्लायर कौन है, अनुभव एंड सन्स हैं, तो उनका पूरा एड्रेस आ गया है।
और यहाँ पे देखिए Redmi Note 9 परचेज़ कर रहे हैं, दो पीसेस हैं, एक के रेट ट्वेंटी थाउजेंड है, टोटल, टोटल कितना हो रहा है फोर्टी थाउजेंड का, और इस पर दो टैक्स लग रहे हैं, cgst और SGST। तो देखिए यहाँ पे टोटल हमारा लास्ट में बिल कितना बना फोर्टी सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड। तो इस तरीके से कुछ हमारा इनवाइस हमें मिल जाएगा। आपको यहाँ से बाहर आना, आप कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करिए तो यहाँ से बाहर आ जाएंगे। तो ये हमारी हो गई परचेस की एंट्री विद GST। तो ये तो हम विद इन स्टेट परचेस करें, लेकिन अब अगर आप चाहते हैं कि हम दूसरी स्टेट से गुड्स को परचेस करें तो किस तरीके से होगा, तो भी बिल्कुल सिंपल है। हम एंटर करके इसको यहाँ पे एक्सेप्ट करा लेंगे, हम दूसरी एंट्री परचेस की कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे इनवाइस नंबर देना है तो आप दे दीजिए। डेट इस बार हम नहीं चेंज कर रहे, हम यही डेट रखेंगे। पार्टीज अकाउंट नेम, तो देखिए अनुभव जो है ये तो यूपी के ही हैं, तो यहाँ पे हमें कोई दूसरी पार्टी बनानी पड़ेगी, तो ऑल्ट सी प्रेस करेंगे। तो अब यहाँ पे जिसे हम परचेस कर रहे हैं उनका नाम दे देंगे, जैसे हमने दिया आर एम हार्डवेयर। और ये हमारे किस में आएंगे, सन्ड्री क्रेडिटर्स में आ जाएंगे, क्योंकि इनसे भी हम गुड्स परचेज ही करेंगे। और यहाँ पे अब हम कुछ नहीं चेंज करेंगे। यहाँ पे मेलिंग डिटेल्स में इनका नाम आ गया है, यहाँ पे अब इनका एड्रेस दे देंगे। देखिए इनकी स्टेट हम इस बार क्या एमपी लिए ले रहे हैं, मध्य प्रदेश, तो यहाँ पे हमने एमपी ले लिया है। और यहाँ पे कंट्री इंडिया है, बस यहाँ पे अब हमें कुछ नहीं चेंज करना है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन टाइप रेगुलर रखेंगे और यहाँ पे इनका GST नंबर हमें देना है, तो यहाँ पे इनका GST नंबर हम दे देंगे। हमने GST नंबर इनका दे दिया है और एंटर करके इसको हम यहाँ पे एक्सेप्ट करा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए पार्टीज़ की डिटेल आ गई है, अगर आप चेंज करना चाहें तो कर लीजिए, अदरवाइज़ इसे आगे बढ़ जाइए। परचेज लेजर में परचेज अकाउंट ऑलरेडी हमारा बन चुका है तो यहाँ पे ले लिया। स्टॉक आइटम भी हमारा बना है, स्पेस प्रेस करेंगे तो जो हमारा आइटम है इसे ही हम परचेज़ कर लेंगे। रेडमी नोट 9, इनसे भी हमने दो पीसेस परचेज़ कर ली है और एक की रेट हमने यहाँ पे कर दी है अठारह हज़ार। एंटर करेंगे तो टोटल थर्टी सिक्स थाउजेंड का हम गुड्स खरीद रहे हैं। अब हमें क्या है, इस पर IGST लगाना है, तो IGST का तो लेज़र हमारे पास अभी है नहीं, क्योंकि आउट ऑफ स्टेट के लिए IGST चार्ज करेंगे। तो यहाँ पे ऑल्ट सी प्रेस कर लेंगे और IGST का हम यहाँ पे लेज़र बना लेंगे। अंडर ये किस में जाएगा, ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में चला जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, GST ले लेंगे और IGST हमारा क्या होता है, इंटीग्रेटेड टैक्स होता है, तो इंटीग्रेटेड टैक्स हमने ले लिया, एंटर कर लेंगे और इसको यहाँ पे एक्सेप्ट करा लेंगे। तो देखिए जब IGST चार्ज हो रहा है तो टोटल इसने 18% यहाँ पे चार्ज कर लिया है, तो कितना 6480 चार्ज हो रहा है, तो टोटल बिल कितने का बना, forty two thousand four hundred eighty का। एंटर करके इसको हम यहाँ पे एक्सेप्ट करा लेंगे। इसका भी पेज अप करके आप इस तरीके से इनवाइस देख सकते हैं। ये हमारी एंट्री आ गई है। ऑल्ट पी प्रेस करेंगे, एंटर करेंगे, आई प्रेस करेंगे प्रीव्यू के लिए और यहाँ पे देखिए जूम करके देखेंगे तो इस तरीके से हमारा ये इनवाइस आ जाएगा। इसमें देखिए रेडमी नोट 9 है, IGST चार्ज हो रहा है, दो पीसेस खरीद रहे हैं, एक रेट दे रहा है, टोटल हमारा बिल कितने का बन रहा है, पूरी डिटेल यहाँ पे इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगी।
स्किप करेंगे तो यहाँ से बाहर आ जाएंगे। तो ये थी हमारी Purchase Entry with GST कि आप स्टेट के अंदर अगर परचेज़ करते हैं तो किस तरीके से आपका GST चार्ज होगा और अगर आप स्टेट के बाहर से गुड्स को परचेज़ करते हैं तो किस तरीके से आपका GST चार्ज होगा, जो कि बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। आपको अब Purchase Entry में कोई डाउट नहीं होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।